Hello students, I am Gurvinder Kaur, faculty of abhipedia। और आज हम यहाँ पे करेंगे SSC mts और CHSL की यहाँ पे, अ, 2023 में जो हम सीरीज़ लॉन्च करने जा रहे हैं उसकी यहाँ पे हम फर्स्ट लेक्चर लेंगे। और फर्स्ट लेक्चर का जो हमारा टॉपिक होगा that is the nutrition. Nutrition एक ऐसा टॉपिक है स्टूडेंट्स जहाँ से मतलब बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं और बहुत ही ईजी क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आपको बहुत ही अच्छे से यहाँ पे हम क्या करेंगे, न्यूट्रिशन को समझेंगे। और इसकी ये एक पूरी सीरीज़ है स्टूडेंट्स, आप ऐसा मत सोचना कि हाँ जी बीच में लीव कर दिया जाएगा या फिर एक ही टॉपिक करवाया जाएगा, ऐसा नहीं है। आप इसको शेयर कर सकते हो, सब्सक्राइब कीजिए स्टूडेंट्स हमारे चैनल को। ठीक है, यहाँ पे General-Studies से रिलेटेड जो आपका साइंस एंड टेक्नोलॉजी है उसको हम पूरा करेंगे, जनरल साइंस को यहाँ पे पूरा करेंगे। और जनरल साइंस में भी जो हम फर्स्ट टॉपिक करेंगे that is the nutrition part 1। बाकी का जितना भी न्यूट्रिशन का बचेगा वो हम बाद में करेंगे। और जो मेरी स्ट्रेटजी रहेगी स्टूडेंट्स पढ़ाने की वो ये रहेगी कि सबसे पहले हम छोटा सा यहाँ पे पहले हम कॉन्सेप्ट को समझेंगे, उसके बाद हम PYQ करेंगे। बहुत बार क्या होता है स्टूडेंट्स कि हम PYQ पहले कर लेते हैं या मतलब you know PYQ ही करते रहते हैं, ठीक है, बट अपने कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं करते। इससे होगा क्या स्टूडेंट्स कि ठीक है आप वो क्वेश्चन तो कर लोगे और इवन आप बहुत, अ, मतलब you know उससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो वो भी शायद आप कर ले जाओ, बट अगर मान लो एग्जाम में थोड़ा सा क्वेश्चन घूम कर आ गया या फिर मान लो कि क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा उसने अप कर दिया, ठीक है, या उसी क्वेश्चन से रिलेटेड उसने उसने कुछ और पूछ लिया जो आपने नहीं पढ़ा, फिर आपको वहां पे दिक्कत आएगी और आपके मार्क्स कट हो जाएंगे, ठीक है, या फिर आप उसको गलत कर दोगे। तो बेटर है कि हम कॉन्सेप्ट को समझते चलें, छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स को समझते जाएं साथ के साथ, और साथ के साथ हम उससे रिलेटेड PYQ करते जाएं। इससे आपको दो बेनिफिट्स होंगे। सबसे पहले आपके टॉपिक्स कवर होते जाएंगे, कॉन्सेप्ट्स क्लियर होते जाएंगे और प्लस आपके PYQ भी उस टॉपिक से रिलेटेड कवर हो जाएंगे। ठीक है students, so this is the best strategy. ठीक है, ओके, तो बात करते हैं हम यहाँ पे हमारे आज के टॉपिक की, that is the nutrition. One second student, okay, तो टॉपिक कौन कौन सा कवर करेंगे हम? टॉपिक देखेंगे हम nutrition, what is nutrition, nutrition है क्या, फिर उसके देखेंगे हम टाइप्स, और फिर हम देखेंगे PYQ। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये हम तीन टॉपिक्स यहाँ पे कवर करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, ओके ठीक है, तो लेट्स मूव फर्दर। ओके, तो यहाँ पे हम टोटल जो है SSC mts के लिए यहाँ पे हम फुल कोर्स लॉन्च कर रहे हैं, that is only and only 2500 rupees. 2500 में स्टूडेंट आपका एक ऑफिसर बनने का सपना पूरा हो सकता है।
आप अपने हर एक कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से क्लियर कर सकते हो। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आपको कुछ भी नहीं करना यहाँ पे, बस आपको क्या करना है, दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे कॉल करनी है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया ही होगा, वहाँ पे बस आपको क्या करना है, जाके ज्वाइन करना है और 2500 रुपीज़ में आप पूरे का पूरा SSC mts का कोर्स पूरा कर सकते हो, जिसमें हम हर एक सब्जेक्ट को कवर करेंगे, इंक्लूडिंग क्वांट, रीजनिंग, इंग्लिश, हर सब्जेक्ट। ठीक है स्टूडेंट्स, और आपको टेस्ट सीरीज भी मिलेगी इसके इसमें। ठीक है स्टूडेंट्स, ओके, तो आप एनरोल कर सकते हो। So let's move our our first topic, that is the nutrition. Okay, कोई भी स्टूडेंट यहाँ पे कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, वो जिंदा है, वो मूव कर रहा है, ठीक है, without any external effect, you know help, some movements are easily visible like the movement of body part. ये सब कुछ हो कैसे रहा है, ठीक है, कोई चीज अलाइव है, that is due to the nutrition, that is due to the nutrition. हमारी बॉडी को न्यूट्रिशन चाहिए क्यों स्टूडेंट्स? हमारी बॉडी को न्यूट्रिशन चाहिए फॉर द एनर्जी। अगर आपको एनर्जी मिलेगी नहीं तो आप चलोगे कैसे? मैं यहाँ पे बोल रही हूँ that is due to the energy. ठीक है, आप सुन रहे हो, आपका ब्रेन फंक्शन कर रहा है, ठीक है, आप याद कर रहे हो चीजों को, that is also due to the energy. ठीक है, ओके, लेट्स मूव फर्दर। तो यहाँ पे हम फर्स्ट ऑफ ऑल देखते हैं, life process are the basic process in living organisms which are necessary for maintaining their life. The basic life process are nutrition, respiration, transportation and excretion. Nutrition chapter को समझने से पहले स्टूडेंट्स आपको ये समझना होगा कि what is life process. Life process का मतलब वो चीज है स्टूडेंट कि अगर आपको लाइफ को मेंटेन करना है, कंटिन्यू आपको सर्वाइव कर रहे हैं, तो उसके लिए चार प्रोसेस का होना बहुत इंपॉर्टेंट है। फोर प्रोसेस जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले न्यूट्रिशन, कि न्यूट्रिशन को लेना बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि हम फूड खाते हैं। सेकेंड चीज रेस्पिरेशन, ब्रीदिंग करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि विदाउट ब्रीदिंग जो है उस न्यूट्रिशन को, उस एनर्जी को हम कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं एटीपी, जो सेल का एक बेसिक पावर यूनिट है। सेकेंड है, थर्ड है हमारा ट्रांसपोर्टेशन। हमारी बॉडी के अंदर अगर मान लो हमने फूड कंज्यूम कर लिया, उसके बाद उसका ट्रांसपोर्टेशन होना बहुत इंपॉर्टेंट है हर एक ऑर्गन तक, हर एक ऑर्गेनली तक। ठीक है students, and next last one is the excretion. जो भी हमारी बॉडी के अंदर वेस्ट बच जाते हैं, चाहे in the form of you know urine urine और हमारी बॉडी का सॉलिड वेस्ट, वो सब कुछ बॉडी से बाहर होना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर वो बॉडी से बाहर नहीं होगा तो वो क्या करेगा, हमारी बॉडी में टॉक्सिसिटी क्रिएट करेगा, जिसकी वजह से हमें बहुत सारी डिजीज हो सकती है। Okay students, so first of all what is nutrition, यहीं से समझते हैं हम। Is the process of taking food by an organism and its utilization by body for the life process. Nutrition क्या है? ये एक प्रोसेस है of taking food by an organism.
फूड को लेने की ये एक प्रोसेस है, ठीक है, उसी चीज को हम क्या बोलते हैं, न्यूट्रिशन बोलते हैं। सेकंड हमारा टॉपिक है that is the respiration. Respiration is the process in which food is burned in the cell of the body with the help of oxygen to release energy. Respiration का मतलब ये है स्टूडेंट कि फूड का बर्न होना। फूड का बर्न होने का क्या मतलब है? फूड का बर्न होने का ये मतलब है कि जब बॉडी हमारी फूड को एब्जॉर्ब कर लेती है स्टूडेंट, उसके बाद वो कहाँ पे पहुंचता है, हमारे हर एक सेल के पास पहुंचता है। हर एक सेल पे पहुंचने के बाद क्या होगा, वहां पे उसकी बर्निंग होगी in the presence of oxygen. Oxygen की प्रेजेंस में वो फूड क्या होगा, बर्न होगा और एटीपी में कन्वर्ट होगा। मतलब कि सेल का जो बेसिक पावर हाउस है जिससे सेल को एनर्जी मिलती है वो किस फॉर्म में मिलती है, एटीपी की फॉर्म में मिलती है। तो वो क्या चीज है, respiration. Next one is transportation. अच्छा, अगर रेस्पिरेशन आपको समझ में नहीं आई, डोंट वरी, जब हम क्या पढ़ेंगे, जब हम आगे चल के रेस्पिरेशन की प्रोसेस पढ़ेंगे, रेस्पिरेशन से रिलेटेड लेक्चर लेंगे, तब आपको समझ में आएगा कि व्हाट इज रेस्पिरेशन, ठीक है, वहां पे और ज्यादा क्लियर होगा। Transportation is the process by which food, oxygen, water, waste product are carried from one part of the body to the another. जैसे कि हमारे लीवर के अंदर टॉक्सिक जनरेट होता है और फिर वो वाया हमारे यूरिन या फिर किडनी के थ्रू, ठीक है, वो टॉक्सिक हमारी बॉडी से बाहर हो जाता है, ठीक है, ओके। एक्सक्रीशन, एक्सक्रीशन का मतलब कि वेस्ट प्रोडक्ट जो है वो हमारी बॉडी से बाहर होना, उसको हम एक्सक्रीशन बोलते हैं। तो पहले हम चलते हैं न्यूट्रिशन की तरफ। What is nutrition? Nutrition is the process of taking food by an organism and its utilization by body to build the body for growth and repair. Nutrition हमें चाहिए हमारी बॉडी को बनाने के लिए। जब भी हम ग्रो करते हैं हमारी बॉडी में, हमारी बॉडी में डेवलपमेंट होती है, हर दिन जो है वो हमारी बॉडी में लैक्स ऑफ सेल्स जो है वो डेड हो जाती हैं, डैमेज होती हैं, उनको रिपेयर कौन करता है, हमारा न्यूट्रिशन करता है। Life on earth depends on the carbon based molecules and most of the food are carbon based. You know that ज्यादातर हमारी जो फूड होता है उसके अंदर मेन सोर्स जो है एनर्जी का, that is the carbohydrates, it means carbon, ठीक है। तो ज्यादातर हमारी बॉडी के अंदर कार्बन बेस्ड फूड हम कंज्यूम करते हैं। The outside raw material using by living organisms are food, water and air. आगे हम बात करते हैं mode of nutrition. See here student, आपने देखा होगा कि जैसे हम फूड को खाते हैं, क्या हम कभी फूड को बना सकते हैं? नहीं, we are the consumer. But जो प्लांट है वो अपना फूड खुद से बना सकते हैं। यस, तो मोड ऑफ जो न्यूट्रिशन है वो हम यू नो डिवाइड कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू द प्रोडक्शन और कंज्यूमर, कि हम फूड को सिर्फ बना रहे हैं या सिर्फ खा रहे हैं, ठीक है। तो बात करते हैं मोड ऑफ न्यूट्रिशन की। There are mainly two types of modes of nutrition, that is the autotrophic nutrition and heterotrophic nutrition. Auto word का मतलब है ऑटो, ऑटोमेटिक गाड़ी, इस, इसका मतलब क्या होता है, जो खुद चले। इसका मतलब ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन वो वाला न्यूट्रिशन जो खुद बना सके, मतलब कि प्रोड्यूसर्स की बात कर रही हूँ, जैसे कि plants. Plants are the autotrophs, मतलब कि वो अपना फूड खुद बना सकते हैं। कैसे बनाते हैं? By photosynthesis. फोटोसिंथेसिस का मतलब कि by using sunlight, in the presence of sunlight carbon dioxide को यूज करके वो क्या करते हैं, फूड को जनरेट करते हैं लीव्स में, ठीक है, in the presence of chlorophyll, ठीक है। अच्छा, autotrophic is the nutrition in which organisms prepare their own food from simple inorganic substance, जैसे कि carbon dioxide, water in the presence of sunlight. Carbon dioxide और वाटर को यूज करके प्लांट्स क्या करते हैं, अपना फूड खुद ही बना लेते हैं in the presence of sunlight. Heterotroph, जैसे कि कुछ ग्रीन प्लांट्स और some bacteria just like a cyanobacteria. Next बात करते हैं हेट्रोट्रॉफिक की, is the nutrition in which organism get their food directly और इनडायरेक्टली फ्रॉम प्लांट्स, ठीक है, कि मतलब कि प्लांट्स के थ्रू हम क्या करें, अपनी फूड की रिक्वायरमेंट को हम पूरा करते हैं। जैसे कि हम डेली बेसिस पे फ्रेश वेजिटेबल्स कंज्यूम करते हैं, फ्रूट्स खाते हैं, उनका मेन पर्पस क्या है, न्यूट्रिशन का। तो we are the heterotrophic because हम अपना फूड खुद से नहीं बना रहे हैं in the presence of sunlight, but हम बना बनाया फूड क्या कर लेते हैं, यहाँ पे कंज्यूम कर लेते हैं। Okay okay, let's move further. अच्छा, हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन को भी मैं आगे तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकती हूँ स्टूडेंट, ठीक है। तो पहला जो है that is the heterotrophic nutrition are the saprophytic. पहला जो हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन का मोड है, मतलब टाइप है, that is the saprophytic. Next one is the parasitic and last one is the holozoic nutrition. तो सबसे पहले हम बात करते हैं सेप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन की। सेप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन का मतलब है is nutrition in which organisms get their food from dead और डिकेइंग ऑर्गेनिज्म। बहुत बार स्टूडेंट्स आपने देखा होगा कि छोटे छोटे you know ऐसे छोटे छोटे प्लांट के कुछ स्पीसीज होते हैं जो किसी डेड और डिकेइंग मैटर के ऊपर ग्रो कर रहे होते हैं। आपने ऐसा जरूर देखा होगा, जैसे कि मशरूम। मशरूम को आपने देखा है इस तरीके से व्हाइट कलर का ऊपर एक टोपी सी होती है ऐसे करके, ग्रो ग्रो करती है कहाँ पे, जहाँ पे बहुत सारे you know पत्ते और you know leaves वगैरह हर चीज ऑर्गेनिक मैटर जो है वो सड़ गल रहा हो, ठीक है, तो वहां पे व्हाइट व्हाइट कलर की मशरूम ग्रो कर जाती है, ठीक है। तो सेप्रोफाइटिक कौन से ऑर्गेनिजम्स होते हैं, वो ऑर्गेनिज्म जो अपना फूड लेते हैं डायरेक्टली फ्रॉम डेड और decaying matter organisms, they break down the food material outside the their body. वो क्या करते हैं, जो भी अपना फूड मटेरियल है उसको डायरेक्टली पहले पहले ही बाहर तोड़ लेते हैं, उसके बाद उसको एब्जॉर्ब करते हैं। मतलब कि यहाँ पे सबसे पहले अपना फूड को यहीं पे तोड़ लेंगे, जैसे हम फूड कंज्यूम करते हैं फिर हमारे अंदर जाके फूड की ब्रेकडाउन होती है। यहाँ पे क्या हो रहा है, फूड को पहले ही तोड़ लिया और फिर उसको डायरेक्टली यहाँ से एब्जॉर्ब कर लिया, ठीक है, समझ में आया।
ओके, तो यहाँ पे क्या है, then absorb it. For example mushroom, bread mould, yeast and some bacteria. आपने देखा होगा अगर मान लो कुछ दिन ब्रेड बाहर पड़ी रही या खुले में पड़ी रही, ठीक है, तो कुछ दिन बाद ब्रेड के ऊपर you know ऐसे ग्रीन ग्रीन कलर की कुछ एक मोल्ड ग्रो कर जाती है, ठीक है, आपने सबने देखा होगा ग्रे ग्रे कलर की ग्रो कर जाती है, ठीक है। वो क्या है, कुछ नहीं है, हमारा जो ब्रेड है वो डिके हो रहा है, राइट, वो डिके हो रहा है और उसके ऊपर वो जो मोल्ड है वो ग्रो कर रही है। कैसे ग्रो कर रही है, कुछ नहीं है, ब्रेड को पहले वो डिकेइंग मैटर के ऊपर ही क्या कर रही है, वहीं पे अपने फूड को तोड़ रही है, ब्रेक कर रही है और उसके बाद उसको डायरेक्टली एब्जॉर्ब कर रही है, ठीक है। So this is we called saprophytic nutrition, this is we called saprophytic nutrition. समझ में आया, क्लियर है? ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं पैरासिटिक न्यूट्रिशन की। क्या है parasitic nutrition? Is nutrition in which organisms get their food from living organisms host without killing them. For example Cuscuta और टिक्स, ठीक है, लाइस, जुएं, leeches, round worm, tap worm, plasmodium etcetera. ठीक है स्टूडेंट, बहुत बार क्या होता है हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारे कोई ना कोई पैरासाइट ग्रो कर जाता है, कोई पैथोजन ग्रो कर जाते हैं, ठीक है, जैसे कि कोई, जैसे कि हमारे हेयर्स के अंदर लाइस ग्रो कर जाती हैं, या आपने देखा होगा कि बहुत सारे एनिमल्स चल रहे होते हैं तो उनके बॉडी के ऊपर छोटे छोटे टिक्स जो you know चिपकी होती हैं। एक्चुअल में वो उस एनिमल को मार नहीं रही हैं, ठीक है, उसको किल नहीं कर रही हैं, बस डायरेक्टली उसकी ब्लड वेन से क्या कर रही हैं, ब्लड को एब्जॉर्ब कर रही है, स्किन के ऊपर से ब्लड को एब्जॉर्ब कर लेती है। और जैसे कि एग्जाम्पल है यहाँ पे लिखा हुआ टैप वॉर्म। टैप वॉर्म एक टाइप का you know parasite है जो हमारी you know छोटे बच्चे, छोटे बच्चों के अंदर ज़्यादा पाया जाता है। तो क्या करते हैं वो लार्ज इंटेस्टाइन में वो ग्रो कर जाते हैं हमारे स्टमक के अंदर, और वहीं से वो डायरेक्टली क्या करते हैं न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब करना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से you know हमारी बॉडी के अंदर न्यूट्रिशन की कमी भी हो जाती है। ये हम ह्यूमन डिजीज़ के अंदर पढ़ेंगे, ह्यूमन डिजीज़ वाले चैप्टर में कवर करेंगे, ठीक है। उसी तरीके से राउंड वॉर्म होता है, ठीक है। तो ये सब कुछ क्या है, एग्जाम्पल्स हैं किसके, पैरासिटिक न्यूट्रिशन। पैरासिटिक न्यूट्रिशन किसकटा एक आपने जरूर देखा होगा, येलो येलो कलर की एक बेल टाइप होती है, ठीक है। वो क्या करती है, पूरे पूरे ग्रीन you know plant के ऊपर, ग्रीन प्लांट के ऊपर इस तरीके से क्या कर जाती है, ग्रो कर जाती है। येलो कलर की होती है स्टूडेंट, इस तरीके से ऊपर ऊपर ग्रो कर जाती है, ठीक है। और ये क्या करते हैं, डायरेक्टली प्लांट से क्या करती है, न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब कर लेती है, ठीक है। So this is the example of parasite, जो अपने लिविंग ऑर्गेनिज्म को मारे नहीं, मारता तो नहीं है उसको, किल तो नहीं करता, बट क्या करे वहां से न्यूट्रिशन को वो क्या कर ले, एब्जॉर्ब कर ले, न्यूट्रिशन को क्या करे, एब्जॉर्ब कर ले, ठीक है स्टूडेंट्स।
ओके ओके, तो लास्ट वन हम रीड करते हैं, that is the holozoic nutrition. Holozoic nutrition का मतलब होता है is the nutrition in which organisms take food directly and then digest and absorb. For example amoeba, paramecium, bird, fishes and human body. हम क्या करते हैं, ह्यूमन बॉडी क्या करती है स्टूडेंट, सबसे पहले फूड को एब्जॉर्ब करती है, ठीक है, फूड को सॉरी इनटेक करती है और उसके बाद अंदर जाके फूड की ब्रेकडाउन होती है और फिर हम उसको क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं। यहाँ पे होलोजोइक वर्ड से आप ऐसे समझो कि देखो हमारी बॉडी क्या है, हमारी बॉडी के अंदर जो डाइजेशन सिस्टम है वो उसको हम क्या बोलते हैं, एलिमेंट्री कैनाल भी बोलते हैं। इट मीन्स कि ऐसा लगता है कि होलो ट्यूब है जहां से आपने फूड को डाला, फूड को अंदर किया, आपने इनटेक किया और फिर क्या होता है अलग अलग जगह पे उस फूड की प्रोसेसिंग होती है और फूड के अंदर से जितना भी न्यूट्रिशन है उस एलिमेंट्री कैनाल के अंदर एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, ठीक है, उस एलिमेंट्री कैनाल के थ्रू एब्जॉर्ब कर लिया जाता है और बाकी अनडाइजेस्टेड फूड उसको बाहर कर दिया जाता है। तो यही चीज यहाँ पे लिखी हुई है स्टूडेंट्स, आपको बस ध्यान से पढ़ने की जरूरत है। क्या है, is the nutrition in which organisms take their food directly, directly food consume करते हैं and then digest and absorb. For example amoeba, amoeba कैसे करता है, अमीबा कुछ नहीं करता, इस टाइप का एक अमीबा का स्ट्रक्चर होता है, वो क्या करते हैं, फूड को अपने अंदर लेता है डायरेक्टली, यहाँ पे उस फूड को क्या करता है, यहाँ पे फूड को अच्छे से उसके अंदर से जितना भी you know juices होते हैं उसको वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं और फिर अनडाइजेस्टेड फूड जो है उसको बॉडी से बाहर कर देते हैं, ठीक है। So this is the mode of holozoic nutrition. Okay student, तो इसी से रिलेटेड हम करते हैं यहाँ पे PYQ MTS के, MTS के, ठीक है स्टूडेंट्स। ओके, तो अगर आपको टॉपिक बहुत अच्छे से ध्यान से समझ में आ गया तो आप बहुत अच्छे से इसके आंसर्स भी दोगे। तो पहला है the National Institute of Nutrition is located in, ये SSC CHSL के अंदर क्वेश्चन आया था 2019 में। Please answer it, please answer it student, क्या है इसका आंसर बताइए। तो इसका आंसर है हैदराबाद। हैदराबाद के अंदर प्रेजेंट है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन जो है वो हमारे हैदराबाद के अंदर present. Second question, which of the following has the highest protein content? Highest protein per gram हमें किस चीज से मिलता है? एप्पल से मिलता है, सोयाबीन से मिलता है, व्हीट से मिलता है, ग्राउंड नट से मिलता है, बताइए कहाँ से मिलता है हमें सबसे ज्यादा हमारा you know protein? That is the soybean. Soybean के अंदर सबसे ज्यादा हाईएस्ट प्रोटीन कंटेंट होता है इन चारों में से, ठीक है। Let's move further. Okay, तो थर्ड क्वेश्चन है द लायन टेल्ड मकाओ। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा सरप्राइजिंग क्वेश्चन रख दिया आपके लिए, ये भी MTS 2019 का क्वेश्चन है। द लायन टेल्ड मकाओ एक तरीके का you know एक लायन टेल्ड मकाओ एक टाइप का you know स्पीशी है, ठीक है, मंकी जैसा दिखाई देता है।
इसको, इसका साइंटिफिक नाम क्या है? तो बताइए इसका साइंटिफिक नाम क्या है भाई? इसका साइंटिफिक नाम है बियर्ड बबून, बियर्ड बबून, क्योंकि इसके यहाँ पे बड़ी सा, बहुत सारी बियर्ड का होती है, ठीक है। ये हमें वेस्टर्न घाट, इंडिया के वेस्टर्न घाट पे हमें यहाँ पे मिलता है। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं deficiency of which of the following nutrition is most common cause of goitre. बहुत बार देखा होगा आपने कई पेशेंट्स के अंदर ये जो गला होता है यहाँ पे बहुत ज्यादा यहाँ पे स्वेलिंग होती है, that is due to the goitre. यहाँ इंडिया में बहुत ज्यादा कॉमन है ये डिजीज। गॉइटर जो प्रॉब्लम है वो किसकी वजह से होती है, कौन सी डेफिशिएंसी की वजह से होती है, प्लीज टेल अस। हाँ जी, आंसर कीजिए फटाफट से इसका। तो आंसर क्या होगा इसका? That is the iodine, that is the iodine. Iodine की कमी होने की वजह से अगर आप आयोडाइज सॉल्ट नहीं कंज्यूम करते हैं तो आपको क्या, कौन सी प्रॉब्लम हो सकती है, दैट इज द गॉइटर, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, तो फिफ्थ क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए, which of the following nutrient store maximum energy per gram. ठीक है, ऐसा कौन सा न्यूट्रिशन है जो स्टोर करता है मैक्सिमम एनर्जी पर ग्राम? तो कौन सा है भाई? विटामिन करते हैं, प्रोटीन करता है, फैट करता है या रफेज करती है? तो बताइए कौन सा सबसे हाईएस्ट एनर्जी का न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब करता है, मैक्सिमम एनर्जी स्टोर करता है? That is the fat, that is the fat. Maximum energy होती है हमारे फैट के अंदर, इसीलिए हमारी बॉडी सबसे ज्यादा अपने बॉडी में क्या स्टोर करके रखती है, फैट ही स्टोर करके रखती है। हमारी बॉडी जो है फैट लवर होती है, ठीक है, सबसे ज्यादा फैट को स्टोर करके रखती है क्योंकि उससे उसको मैक्सिमम एनर्जी मिलती है। जब भी यू नो हमारी बॉडी स्टारवेशन की कंडीशन में जाएगी या फिर हम फूड को कंज्यूम नहीं करेंगे तो हमारी बॉडी फैट को तोड़कर एनर्जी सप्लाई करेगी हमारे वाइटल ऑर्गन्स को, ठीक है स्टूडेंट्स, इसीलिए हमारी बॉडी मैक्सिमम फैट को स्टोर करके रखती है, ठीक है। ओके ओके, तो ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे शो करनी है, उसके बाद ही हम इस लेक्चर को ओवर करेंगे। Let's see what what was that, ठीक है। सबसे पहले स्टूडेंट्स अगर आपको हमारा माइक्रोवर्स कोर्स ज्वाइन करना है तो वो कैसे ज्वाइन करोगे, लेट्स सी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, तो सबसे पहले आप चूज एग्जाम पे जाओगे, सबसे पहले आप abhipedia की साइट खोलोगे। abhipedia टाइप करने के बाद आपके सामने ऐसा कुछ स्क्रीन आएगा, फिर आपको चूज एग्जाम करना है और उसके नीचे आपको जाना है, यहाँ पे आपको SSC mts यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। SSC mts select करने के बाद स्टूडेंट सबसे पहले आपको क्या करनी है, रजिस्ट्रेशन करनी है। रजिस्ट्रेशन करनी है स्टूडेंट्स अपनी, ठीक है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप क्या करोगे यहाँ पे, हाँ सबसे पहले आप माइक्रोवर्स कोर्स के अंदर जाओगे स्टूडेंट। सबसे पहले आप क्या करोगे, माइक्रोवर्स कोर्स के अंदर जाओगे। माइक्रोवर्स कोर्स के अंदर जाने के बाद माइक्रोवर्स पे क्लिक करोगे।
ठीक है, ये माइक्रोवर्स खुल गया। अब क्या करो, आप यहाँ पे जाओ और अपना फोन नंबर यहाँ पे रजिस्टर करो और उस पर करो कॉल या फिर व्हाट्सएप। जैसे ही आप ये करोगे आपका नंबर क्या हो जाएगा, रजिस्टर हो जाएगा। फिर देखिए यहाँ पे फिर क्या कर सकते हो आप, एमटीएस से रिलेटेड अगर आपको क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड करना है तो आप वो कीजिए। इंग्लिश लैंग्वेज सिर्फ परचेज करनी है तो आप वो परचेज कर सकते हो। करंट जीके करना है वो कर सकते हो, स्टैटिक जीके करना है, General-Studies करनी है, लॉजिकल रीजनिंग करनी है, हर चीज यहाँ पे प्रेजेंट है स्टूडेंट। आप चाहो तो फुल कोर्स परचेज कीजिए, अगर वो नहीं करना है, पहले आपने प्रिपेयर करके रखा है, डोंट वरी, आप जस्ट इन पे जाओ, यहाँ पे जाओ, चूज एग्जाम करो, माइक्रोवर्स पे जाओ एंड आफ्टर दैट अपना क्या करो, रजिस्ट्रेशन करो अपनी वाया फोन नंबर, और फिर क्या करो, यहाँ पे आप जो है कोर्स परचेज कर सकते हो। जैसे कि मैं लॉजिकल रीजनिंग की बात करूँ तो कुछ नहीं है, लॉजिकल रीजनिंग का कंप्लीट बंडल बंडल अगर आपको परचेज करना है दैट इज 585 ओनली। अगर आपको सिर्फ सिलोलिज्म पढ़ना है उसके अंदर से सिर्फ सिलोलिज्म पढ़ना है तो आप क्या कर सकते हो, सिर्फ उसकी दो लेक्चर क्लास के लेक्चर मिलेंगे, तीन वेब नोट्स मिलेंगे, 34 उससे रिलेटेड मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलेंगे। उसको क्या कर लेना आपको, ज्वाइन कर लेना है। और रुपीज कितने लगेंगे आपके, सिर्फ और सिर्फ 27। समझ में आया? अच्छा, फिर क्या है, और अगर आपको परचेज करना है तो देखो General-Studies परचेज करना है, इस पर क्लिक करो। जनरल स्टडी का टोटल जो बंडल है that is only and only 874 rupees का, ओनली एंड ओनली 870 रुपीज का। अच्छा, इसमें भी अगर आपको सिर्फ ज्योग्राफी करनी है, फॉर एग्जाम्पल अगर आपको सिर्फ ज्योग्राफी पढ़नी है, यहाँ पे सिर्फ ज्योग्राफी पढ़नी, तो आप क्या करो, ज्योग्राफी पे क्लिक करो। ज्योग्राफी 333 रुपीज की है, 10 क्लास लेक्चर मिलेंगे, 165 आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस मिलेंगे। फिर मान लो आपको इंडियन पॉलिटी करनी, उसके भी आपको 10 लेक्चर्स मिल जाएंगे फॉर 50 रुपीज में ओनली। आर्ट एंड कल्चर करनी है 153 में, इंडियन इकोनॉमी करनी है 183, हिस्ट्री करनी है 2। इस तरीके से स्टूडेंट्स आप टोटल अपनी जनरल स्टडीज को प्रिपेयर कर सकते हो हमारे abhipedia प्लेटफॉर्म के साथ जुड़ के। स्टूडेंट्स यहाँ पे जितनी भी फैकल्टी है वो बहुत ही एक्सपर्ट है, ठीक है, वो अपने टॉपिक्स को बहुत अच्छे से यू नो पूरी थॉरोली कवर करवाते हैं यहाँ पे, और सारे के सारे एमसीक्यूज को सॉल्व किया जाता है, ठीक है, विद योर मेंटरशिप। इवन अगर आपको कोई डाउट है तो आप अपने मेंटर से कॉल करके पूछ भी सकते हो, ठीक है students. Okay okay, I hope आपको समझ में आया होगा। ओके स्टूडेंट, इसी के साथ हम अपना लेक्चर करते हैं यहाँ पे over. Thank you, thank you so much.